दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं dr bipin kumar को, और इस वीडियो में हम लोग जो बात करने वाले हैं about, about the role of water in plant physiology. तो फि-, Plant Physiology में water का क्या रोल है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा दोस्तों, मोटी-मोटी अगर हम बात करें तो ये प्लांट आपको दिख रहा है स्टैंड कर रहा है। तो इमेजिन कीजिए कि इसमें क्या-क्या रोल हो सकता है water का। ये जो प्लांट आपको प्रॉपर शेप में दिख रहा है, इसके पीछे भी रीजन क्या है, water का। क्योंकि सेल, जो सेल है आपका, प्लांट का सेल होता है, उसके अंदर जो टर्जिडिटी होती है प्लांट के सेल की, वो, वो कैसे आती है, because of water. तो आप देखोगे कि जो प्लांट प्रॉपर शेप जो अटेंड करता है उसके पीछे बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो रोल है वो किसका, water का। दूसरा, एक तो आपका जो है प्लांट के पार्ट से water जो है ट्रा-, लॉस होता है, ट्रांसपायरेशन। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, स्पेशली ट्रॉपिकल जो प्लांट होते हैं जहाँ पर सनलाइट ज़्यादा, अ, रिसीव होती है, तो वहाँ पर क्या है, हीट जो है एक्यूमुलेट हो जाएगा प्लांट के अंदर। तो उसके लिए जो ये ट्रांसपायरेशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, जिससे कि प्लांट जो है कूल रहता है। ठीक। और दूसरी बात, जैसे न्यूट्रिशन की अगर देखोगे, बात करोगे न्यूट्रिशन में, जैसे यहाँ पर मान लो जो न्यूट्रिएंट है वो कैसे ट्रांसपोर्ट होंगे, प्लांट तक कैसे पहुँचेंगे, क्यों वो है उसका जो कैरियर है वो कौन है, water. क्योंकि water जो है ये क्या है, यूनिवर्सल सॉल्वेंट है। तो ये एक तरह से आपका मीडियम का काम करता है। और जो ओपनिंग ऑफ स्टोमेटा और क्लोजिंग, जो लीफ में स्टोमेटा होता है जिसके द्वारा गैस का एक्सचेंज होता है, वो भी किसके द्वारा होता है, ओपनिंग और क्लोजिंग जो होता है वो किसके द्वारा, इसी water की वजह से। क्योंकि जब सेल फ्लैसिड और टर्जिड कंडीशन में जाता है तो उसकी वजह से ये जो स्टोमेटा है ओपन होते हैं। तो चलिए अब वन बाय वन देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं। जैसे पहला कहता है as a constituent of protoplasm. जो प्रोटोप्लाज्म होता है, आपको बता दूं आपको, जैसे आपका अगर ये सेल है तो सेल में एक क्या होता है आपका न्यूक्लियस होता है और ये है आपका साइटोप्लाज्म। तो न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म इन दोनों को मिला के बोलते हैं हम प्रोटोप्लाज्म। और इन दोनों में देखोगे न्यूक्लियस और, अ, साइटोप्लाज्म जिसको हम ओवरऑल प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं, उसमें 90 टू 95% क्या होता है, water होता है। तो देख सकते हो कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, necessary for the proper physiological function of carbohydrate, protein and lipid, ठीक है। और थर्ड देखोगे necessary for the many metabolic action, जैसे आपका इंटर जो है conversion of carbohydrate, organic acid metabolism, इन सब में ये जो आपका water है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है। जैसे यहाँ पर हमने बताया था कि आपका ये जो प्रॉपर सेल, अ, जो सेल शेप में है और प्लांट शेप में दिख रहा है, इसके पीछे भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल जो होता है वो आपके water का होता है। तो water कैसे कैसे हेल्प करता है, जैसे, अ, maintain cell turgidity which is essential for, जो टर्जिडिटी है सेल की, जब पूरी, अ, सेल जो है उसमें water ऑप्टिमम होता है तो टर्जिड कंडीशन में होता है, प्रॉपर शेप में होता है, ठीक है, तो उसको टर्जिड कंडीशन बोलते हैं। तो वो उससे क्या होगा, प्लांट का प्रॉपर शेप और रेगुलर जो शेप है वो, अ, अटेन कर लेता है। Opening and closing of stomata भी जो है इसी टर्जिडिटी पर डिपेंड करता है। और ट्रांसपायरेशन जो एक्टिविटी, जैसे मैंने बोला कि ट्रांसपायरेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है फॉर the, अ, जो प्लांट के, अ, जो है ट्रॉपिकल कंडीशन में जहाँ पर हीट ज़्यादा एक्यूमुलेट ना हो, तो प्लांट के लिए भी ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए बॉडी के लिए, तो वो कैसे पॉसिबल है जब ट्रांसपायरेशन होता है तो, तो हीट जो है वो एक्यूमुलेट नहीं होता है प्लांट बॉडी में। अब जैसे पांचवा जो पॉइंट कह रहा है, water act as a carrier and solvent for many molecules. Solvent जिसमें सॉल्यूट को डिजॉल्व इजीली किया जा सकता है और उसको एक्ट एज ए, तो इसलिए जो यूनिवर्सल सॉल्वेंट है जो water, इसलिए ये कैरियर की तरह काम करता है किसी, अ, सॉल्यूट को, अ, ले जाने के लिए। तो that is why it is a medium, medium है in which many reactions take place, ठीक है। और थर्मोरेगुलेशन जैसे हमने बात किया था, specially in the tropical plant, जहाँ पर ज़्यादा हीट जनरेट होती है, हीट, अ, अ, अटेन होता है सनलाइट से, तो ऐसे कंडीशन में जो है थर्मोरेगुलेशन इसी के द्वारा होता है, जिससे कि प्लांट जो है अपना प्रॉपर टेम्परेचर मेंटेन कर पाता है। उसके बाद देखोगे water helps in mobility of gametes. जैसे गैमीट्स क्या हो सकते हैं, ये क्या है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं। जैसे अगर हम बात करें फीमेल में, तो उसको एग सेल और वही जो मेल पार्ट है उसको बोलते हैं हम पॉलन। तो गैमेट जो मोबिलिटी है इन, इन रिप्रोडक्टिव पार्ट की, वो भी उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है हमारा किसका, water का। जो डिस्पर्सल होता है फ्रूट का और स्पोर का, उसमें भी इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। सीड जर्मिनेशन में भी इसका रोल होता है। इम्बिबाइशन प्रोसेस के द्वारा सीड जो है अपने से फोर फाइव टाइम जो है water को एब्जॉर्ब करता है, जिससे वो इन, अ, फिर जर्मिनेट करता है। और रिस्पायरेशन में भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आठवां पॉइंट है जैसे, अ, water is necessary for the photosynthesis. You know the photosynthesis one of the very important process. उसके द्वारा क्या होता है कि प्लांट जो है अपना फूड प्रोड्यूस करता है। एंड, uh, ये एक ऐसा इंपॉर्टेंट वाइटल फिजियोलॉजिकल फिनोमिना है जिसके द्वारा कि हम कार्बन का फिक्सेशन करते हैं, प्लांट्स जो है कार्बन का फिक्सेशन करता है और वो अपना फूड प्रोड्यूस करता है। तो इन सब पॉइंट से आपको समझ में आ गया होगा कि क्या इंपॉर्टेंट रोल है जो है water का इन प्लांट में। और उम्मीद करूंगा ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी। वीडियो कैसी थी इसको कमेंट करके और लाइक करके बता सकते हैं। और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।